Hello guys, welcome to my YouTube channel. इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ Fire Boltt Ninja Call Pro के screen guard के बारे में, जो कि मैं आपको इस वीडियो में कंप्लीट इंस्टॉलेशन करके बताऊंगा। और आज के टाइम पे screen guard वॉच के लिए क्यों इंपॉर्टेंट हो गया है, इन केस आप फ्यूचर में जो कि सेल वगैरह भी करो वॉच को तो आपके स्क्रीन पे कोई भी मार्क वगैरह ना आए और रिटर्न में अच्छा अमाउंट मिल जाए, इसके लिए स्क्रीन प्रोटेक्शन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो चुका है। कोई भी स्पोर्ट्स एक्टिविटी वगैरह जो कि स्मार्ट वॉच को पहन के sport activity most of the time रहती है, तो ऊपर स्क्रैच वगैरह कहीं पड़े ना, कहीं कुछ भी पेन वगैरह का मार्क ना आए, कुछ हम टच वगैरह करें नेल वगैरह के मार्क ना आए, तो इसके कारण आपको एक अच्छा स्क्रीन प्रोटेक्शन लेने की बहुत जरूरी है। तो इसके लिए आप एक अच्छा सा screen guard वॉच पर लगा दो तो ज़्यादा बेहतरीन रहेगा, उससे वॉच की लाइफ भी ज़्यादा एक्सटेंड हो जाती है। तो आप भी सोचो कि अच्छा से screen guard परचेस करने के लिए Fire Boltt Ninja Call Pro के लिए, तो ये मैंने अमेजोन से परचेस किया है। 99 का पैक ऑफ 2 आया था। अमेजोन पे डिफरेंट डिफरेंट सेलर है, सेम है, कोई 150 200 का सेल करा है। जो Best Seller रहेगा उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जब मैंने परचेस किया ऑफर भी चालू था, तो हो सके आपको भी कम प्राइस में मिल जाए। आप एक बार डिस्क्रिप्शन चेक कर लेना, प्राइस अप एंड डाउन भी होते रहता है। तो screen guard लगाने के पहले आपको कुछ चीज़ों का ध्यान रखना पड़ेगा। तो सबसे पहले आपका जो वॉच स्टार्ट है, जो कि पावर ऑन है, तो इसे सबसे पहले ऑफ कर लीजिए। अपने विंडो और फैन को बंद कर लीजिए, डोर भी बंद कर लीजिए। 5 मिनट के लिए जो भी डस्ट वगैरह उड़ रही है उसे नीचे बैठने दीजिए, वो सारी मतलब डस्ट वगैरह उड़ना बंद हो जाएगी। इसके बाद में फिर आपको इसके अंदर दो क्लोथ आएंगे, एक वाइप का जो कि एक ड्राई रहेगा, एक वेट रहेगा। इन क्लोथ के थ्रू आपको इसकी स्क्रीन को क्लीन करना है। क्लीन करने के पहले आपका जो screen guard है इसे आप पहले मेजर कर लीजिए, आप किस तरह से बैठाने वाले, जिससे कि आपको अंदाजा हो जाए उस तरह ही आप इसे बैठाए, नहीं तो फिर निकालने के बाद में बैठाओगे वो हो सके आपको डिफिकल्ट लगे। तो इसके लिए आपको पहले चेक कर लेना है कितने बाय कितना फिट होगा, कितना एरिया जो कि बचेगा, कितना कॉर्नर, जिसके कारण एग्जिट आपका परफेक्ट बैठ जाए। और ये मैं क्यों बता रहा हूँ, जैसे कि है ना ऑनलाइन से आप परचेस करते हो तो आपको खुद से ही इंस्टॉल करना पड़ता है, और काफी लोगों को लगता है कि हम शॉप वगैरह पे इंस्टॉल करते हैं, जैसे कि शॉप पे तो स्मार्ट वॉच के screen guard बहुत मुश्किल से मिलते हैं, ऑनलाइन पे अवेलेबल रहते हैं। और मोबाइल वगैरह के screen guard जो शॉप पे लोग इंस्टॉल करते हैं वो बहुत ही ज्यादा एक्सपर्ट रहते हैं, तो इनके लिए ऐसा फैन वगैरह बंद करने की जरूरत नहीं पड़ती, वो फटाक से लगा देते हैं। पर हम फर्स्ट टाइम कर रहे हैं, इसके लिए ये सारी चीजें इंपॉर्टेंट चीजें वो आपको ध्यान में रखना है। तो मैंने इसका जो कि देख भी लिया एग्जिट कितना बैठेगा। इसके बाद में आपको क्लीन कर लेना है। मेन क्लीन करने का ये रीजन है कि इसके ऊपर जैसे कि कोई भी डस्ट ना बैठा रहे, तो कोई भी डस्ट वगैरह बैठा रहेगा तो वो फिर आप रिमूव नहीं कर पाओगे। एक बार आपने लगा दिया उसके बाद में फिर आपको डस्ट वगैरह को रिमूव करना बहुत ही डिफिकल्ट। एक डस्ट को रिमूव करने के पीछे आपके काफी ज्यादा डस्ट आ जाएगा, तो फर्स्ट टाइम ही आप लगाओ इसमें एकदम क्लियर एंड कट जो कि आपका लग जाए और कोई भी डस्ट नहीं रहना चाहिए। हल्के फुल्के बबल भी रहे तो वो ऑटोमेटिकली हीट, जैसे कि 1-2 दिन यूज करोगे वॉच के तो स्क्रीन पे से हल्की हल्की हीट रहती है, इसके कारण जो कि सारा का सारा जो भी बबल्स रहते हैं वो अपने आप निकल ही जाते हैं। बस एक भी डस्ट नीचे screen guard के नीचे नहीं आना चाहिए। और अपने हैंड वगैरह को भी प्रॉपरली क्लीन कर लीजिए। कहीं आप बाहर खेल वगैरह के आए हो या फिर कोई बाइक वाइक राइड करके आए हो तो मिट्टी विट्टी रहेगा हाथ, तो उसे क्लीन करने के बाद में ही लगाइए। सो ये देख सकते हो मैंने पूरे वॉच को एकदम प्रॉपर तरीके से क्लीन कर लिया है। screen guard को लेते हैं, screen guard पे आपको दो ऑप्शंस देखने को मिल जाते हैं, एक फ्रंट का और एक बैक का। तो जो फर्स्ट नंबर है इसे सबसे पहले आपको रिमूव करना है। रिमूव करते टाइम पे आपको ध्यान रखना है इसके अंदर टोटल 3 लेयर रहेगी, एक ये लेयर, एक ये लेयर, इसके बीच में जो रहेगा वो लेयर हमारा screen guard का रहेगा। सो इसे आपको जो कि आराम से, और इसको आपको देखना है ध्यान से, जो कि आप देखोगे तो आपको 3 लेयर विजिबल रहेगी। सो आप देख सकते हो ये मैंने screen guard के जो कि फर्स्ट वाले लेयर इसे रिमूव कर दिया। और आपको ऐसा लगे कॉर्नर प्रॉपरली नहीं हो रहा है तो आप हल्के हाथ से पकड़ भी सकते हो कॉर्नर का, जो कि आपका अंदर का लेयर निकले तो। और इसके बाद में फिर आपको आराम से पकड़ने के बाद में ये रिमूव हो चुका, बाद में आपको इधर पकड़ लेना है। इधर आपको ध्यान रखना है सिर्फ ये व्हाइट वाला पार्ट है, इस पर आप पकड़िए। इसके बाद में फिर आपको सबसे पहला जो कि इधर से लगाना चालू करना है, ये वाले पार्ट से लगाना चालू करना। तो एकदम एग्जैक्ट आप बीच में ट्राई कीजिए बैठाने के लिए, थोड़ा सा नीचे भी रहे तो कोई भी इशू नहीं। और बगल का पार्ट आप देख लीजिए एकदम बीच में ही बैठे। सो ये आप देख सकते हो जैसे कि मैंने इस स्मार्ट वॉच के पूरे एकदम screen guard को प्रॉपर तरीके से बैठा लिया है। अब जो कि आपको आराम से प्रेस करके जितने भी है उतने आपको क्लीन करके जितने हो सके बड़े बड़े बबल्स आप निकाल दीजिए। बाद में फिर आपको सेकंड वाला लेयर भी रिमूव कर देना है। और इस तरह का कोई कार्ड भी आप यूज़ कर सकते हो रिमूव करने के लिए। इस तरह आप प्रेस कीजिए तो जो भी बबल्स वगैरह रहेंगे वो भी आपके कॉर्नर से फटाफट रिमूव हो जाएंगे। क्रेडिट कार्ड हो गया या फिर कोई भी स्कूल का आईडी कार्ड हो गया या फिर ऑफिस का आईडी कार्ड हो गया जो फ्लैट रहना चाहिए एकदम, तो इससे काम आपके और भी ईजी हो जाते हैं बारीक बारीक बबल्स को रिमूव करने के लिए एज कम्पेयर टू फिंगर से। फिंगर पे आपके नेल्स वगैरह बड़े हैं तो आप इस टाइप का कार्ड को यूज़ कर सकते हो। और वैसे भी ये बबल्स अपने आप गायब हो जाते हैं 2 दिन में। और जैसे कि ये लेयर थोड़ा मोटा होता है तो ऐसा लगता है कि बगल में स्टिक नहीं हुआ है, पर इस लेयर को हम रिमूव कर देंगे तो इसका जो मेन screen guard रहता है वो पतला लेयर रहता है, वो आराम से स्टिक हो जाएगा। तो ज़्यादा टाइम आपको इसे नहीं रखना, इसे रिमूव कर देना और साइड के लेयर को भी स्टिक कर देना। तो अभी मैं ऊपर का लेयर को भी रिमूव कर देता। तो ये चीज़ आपको केयरफुली रिमूव करना है, इधर ध्यान रखना है कि नीचे का लेयर फिर से ना रिमूव हो जाए। इधर आप देख सकते हो आपको नीचे का लेयर विजिबल रहेगा, तो एक साइड से आप पकड़ना चाहो पकड़ भी सकते हो और इधर से आपका हो रहा है तो इधर से कर सकते हो, नहीं तो बाद में फिर इधर से पकड़ के इधर से भी रिमूव कर सकते हो। तो ये भी मैं रिमूव कर देता हूँ। सो ये देख सकते हो मेरा लेयर ऑटोमेटिकली नीचे स्क्रीन पे बैठ गया और इसे मैं इस तरह रिमूव कर देता हूँ। और अभी जो कि साइड में इस टाइप का दिख रहा है तो इसे हम प्रेस करते प्रेस करते इसे हम प्रेस करते, ये आपको स्टिक कर देना साइड का भी। इसके बाद में जो कि आपके बबल्स वगैरह रहेगी, मतलब इधर के साइड के जो ऊपर ऊपर रहते तो वहाँ कोई डस्ट ना आ जाए, तो इसके लिए आप इसे प्रेस कर दीजिए। आप प्रेस करने के बाद में जो आपके बबल्स दिख रहे हैं ये ऑटोमेटिकली जितना हो सके फिंगर से प्रेस करके आप साइड के रिमूव कर सकते हो। और ऑटोमेटिकली जैसे जैसे आप वॉच को यूज़ करोगे ये स्क्रीन डिस्प्ले हीट होएगा। ये 1 डे बाद का भी मैं वीडियो अटैच करके भी आपको शो कर दूंगा, स्क्रीन ये डिस्प्ले हीट होएगा ऑटोमेटिकली, ये सारे के सारे बबल गायब हो जाएंगे, एक भी आपको बबल्स देखने को नहीं मिलेगा। तो जितने हो सके उतने बबल मैंने फिंगर से रिमूव कर दिए। अब जो कि मैं 1 डे आफ्टर का वीडियो अटैच करके आपको शो करता हूँ किस टाइप के ये स्मार्ट वॉच के सारे के सारे बबल ऑटोमेटिकली रिमूव हो गए और इस हीट की वजह से।
तो जैसे कि आप देख सकते हो Fire Boltt Ninja Call Pro के अंदर प्रॉपरली हमारा screen guard लग चुका है, कहीं भी एक भी बबल्स वगैरह नहीं देखने को मिल रहा है। ओवरऑल आप देख सकते हो जैसे कि 2 दिन पहले मैंने ये screen guard इंस्टॉल किया था, अपने आप जो कि हल्का फुल्का हीट होने के कारण 2 दिन में सारे के सारे जो भी बबल्स थे छोटे मोटे वो भी रिमूव हो गए। सो आपको पता चल गया है कंप्लीट इंस्टॉलेशन किस तरह screen guard को इंस्टॉल करना है, क्या आपको केयर रखना है। तो कुछ भी डाउट रहेगा तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। ये screen guard मैंने अमेजन से परचेस किया था पैक ऑफ 299 रुपीज के करीब। अमेजन पे डिफरेंट डिफरेंट सेलर है, सेम ये screen guard कोई 150 200 का सेल कर रहा है, जो Best Seller रहेगा इसका लिंक आपको मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। जब मैंने परचेज किया ऑफर भी चालू था, तो हो सके आपको भी कम प्राइस में मिल जाए। आप एक बार डिस्क्रिप्शन चेक कर लेना, प्राइस अप एंड डाउन भी होते रहता है। तो आपको वीडियो अच्छा लगा रहेगा, वीडियो अच्छा लगा जाता है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। ऐसे और भी इंटरेस्टिंग वीडियो चाहिए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you so much for watching this video.